झारखंड के लातेहार से एक सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां प्रतिरोध दिवस के आखिरी दिन व पूर्व घोषित एक दिवसीय भारत बंद के शुरू होते ही माओवादियों ने एक बड़ी घटना को अंजाम दिया है। नक्सलियों ने धनबाद रेल मंडल के टोरी लातेहार रेलखंड के बीच रेल पटरी को बम से उड़ा दिया। इस घटना में एक टाली भी डीरेल हो गई, साथ ही अप और डाउन मार्ग पूरी तरह से बाधित हो गया। फिलहाल रेल प्रशासन द्वारा मौके पर राहत कार्य चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि शीर्ष माओवादी नेता Prashant Bose उर्फ किशन की और उनकी पत्नी शीला मरांडी की गिरफ्तारी के विरोध में माओवादी संगठनों के विभिन्न इकाइयों की ओर से गत 15 नवंबर से प्रतिरोध दिवस मनाया जा रहा है। शुक्रवार को इसका आखिरी दिन था, जबकि शनिवार को भारत बंद का आह्वान किया गया। वहीं इसी बीच माओवादियों ने झारखंड में अपने सबसे सॉफ्ट टारगेट रेलवे को अपना निशाना बनाया। बीती रात करीब बारह बजकर पचास मिनट पर धनबाद रेल मंडल के टोरी लातेहार रेलखंड के Richughuta Dame station के बीच माओवादियों ने बम ब्लास्ट कर रेल पटरी को उड़ा दिया। फिलहाल इस घटना में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। अधिकारियों ने बताया कि वरिष्ठ अधिकारी घटनास्थल पर पहुंच चुके हैं। पटरियों की मरम्मत का कार्य शुरू किया जा रहा है। News Wing के लिए जमशेदपुर से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।